हेलो बच्चों, स्वागत है आपका Mathematical Tools के ट्रिग्नोमेट्री टॉपिक के लेक्चर नंबर फोर में। जैसे कि लास्ट क्लास में हमने कई सारे ऐसे नए फॉर्मूलेस पढ़े जो कि नाइन टेन तक हमें नहीं पढ़ाए जाते, जैसे कि cos of A plus B, cos of A minus B, sine of A plus B, sine of A minus B, sine और कॉस के half angle formulas, sine C plus sine D या sine C minus sine D, similarly cos C plus cos D. कुछ वैल्यूज हमने याद करी जिनको स्टैंडर्ड वैल्यूज की तरह हमने याद कर लिया, जैसे साइन पंद्रह की वैल्यू है ना, कॉस पंद्रह की वैल्यू, टेन पंद्रह की वैल्यू, ये सब फॉर्मूलेस हमने कल पढ़े। अब कंटिन्यू करते हैं यहाँ पे। आज जहाँ से हम स्टार्ट करने वाले हैं ये है साइन रूल। तो बेसिकली ये साइन रूल ट्राइंगल के लिए एक रूल है, है ना। और ये रूल करता क्या है बेसिकली, ये रूल बच्चों ट्राइंगल के साइड्स और उसके एंगल्स को रिलेट करता है। ट्राइंगल के साइड्स और उसके एंगल्स, उसके एंगल का साइन, है ना, हम क्या लेते हैं यहाँ पे एंगल्स का साइन। क्या मतलब है सर, क्या मतलब है अभी आपको बताएंगे, है ना। तो पहली बात तो ये वैलिड है किसी भी तरह के ट्राइंगल के लिए, है ना। It is valid for all kinds of triangle. आप लिख भी लो नोट्स में, पहले तो हेडिंग डाल लो साइन रूल फॉर ट्राइंगल, उसमें लिख लेना इट इज एप्लीकेबल या it is valid for, it is valid for all types of triangle या ऑल काइंड्स ऑफ ट्राइंगल, सभी तरह के ट्राइंगल्स के लिए वैलिड है। कोई भी तरह का ट्राइंगल हो, may be scalene, isosceles, right angle, equilateral, सबके लिए ये वैलिड है। क्या है देखते हैं इसमें। ये रूल बोलता है कि एक ट्राइंगल में कोई एक साइड ले लो, जैसे ए साइड है, और उसके सामने वाला एंगल, लेट अस से ये एंगल है अल्फा, उसके सामने वाला, तो इनका रेशियो लो। रेशियो किस तरह से, तो ए और एंगल का साइन लेना है अपने को, तो साइन ऑफ अल्फा, है ना। सिमिलरली सेम चीज दूसरे साइड के साथ करो, जैसे ये है, ये साइड सी है, तो सी और रेशियो में क्या लो इसके साथ, उसके सामने वाले एंगल का साइन, साइन इस फिगर के अकॉर्डिंग देखें तो गामा, ये दोनों बराबर होंगे। और सिमिलरली ये बराबर होगा किसके, तीसरे साइड के साथ सेम चीज करो, बी, तो ऊपर बी रखा हमने, और इसके सामने वाले एंगल का साइन, तो साइन ऑफ बीटा। ठीक है बच्चों, ये रेशियो बराबर होते हैं आपस में। तो कोई भी साइड और उसके सामने वाला एंगल का साइन ले लो और ये रेशियो हर साइड के लिए करो ऐसा, तो वो रेशियो हर बार बराबर आएगा। इसको साइन रूल कहते हैं हम लोग। यहाँ पे मैंने जो लिख रखा है इसी को रेसिप्रोकेट करके लिख रखा है, रेसिप्रोकल लिख रखा है इसी का, दैट इज सेम थिंग, है ना। आप A upon sine alpha equals to C upon sine gamma, equals to B upon sine beta लिखो, या उल्टा करके लिखो, एक ही बात है वो, sine alpha by A is equals to sine gamma by C is equals to sine beta by B. तो कई बार क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त हमें एक ज्योमेट्रिकल फायदा पहुंचाता है ये रिलेशन, है ना, ज्योमेट्रिकल रिलेशन है जो ये, इसका कई फायदा हो जाता है अपने को न्यूमेरिकल सॉल्विंग में, Physics में, है ना। तो इसको डिराइव करते हैं कि ये पहुंचे कहाँ, कैसे यहाँ तक, ये रिजल्ट कैसे आया, इस बात तक पहुंचते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ ये कैसे आया रिजल्ट। तो जैसे कि इस रिजल्ट को ड्राइव करने के लिए हम क्या करते हैं, हम यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देते हैं। इस वर्टेक्स से मैंने यहाँ एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, एल्टीट्यूड, ठीक है। अब इस ट्राइंगल में देखते हैं, इसको मैं हाइट एच मान लेता हूं। इस ट्राइंगल में बच्चों मैं साइन गामा लिखता हूं इस ट्राइंगल में, तो ध्यान से देखना साइन गामा क्या होगा इस ट्राइंगल में। तो साइन गामा आप आराम से देख सकते हो, ये इसकी वैल्यू आएगी, तो ये गामा है, तो ये हो गया हाइपोटेनस और ये हो गया सामने वाला साइड एच है, तो ये परपेंडिकुलर हो गया, है ना। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो वही करता हूं यहाँ पे एच अपॉन ए, ठीक है। तो साइन गामा लिखा है मैंने। इसी तरह से इस ट्राइंगल में मैं साइन अल्फा लिख लेता हूं, लिखता हूं साइन अल्फा, ध्यान देना, साइन अल्फा क्या आता है चेक करते हैं। तो sine alpha comes out to be H by C, ठीक है। अब मैं इस दोनों रिलेशन में h की वैल्यू को इक्वेट कर लेता हूं, तो इसमें h की वैल्यू आएगी a साइन गामा और यहां से h की वैल्यू आएगी c साइन अल्फा, और क्योंकि दोनों h की वैल्यूज हैं तो मैं इनको इक्वेट कर सकता हूं, लिखता हूं यहां पे, चेक करना, वहां से h की वैल्यू आएगी a साइन गामा, ठीक है, और यहां से जो h की वैल्यू मिल रही है वो क्या मिल रही है, तो नोटिस करना, यह है c साइन अल्फा। देखो बच्चों क्या मिलता है यहाँ पे अपने को, अगर मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लूं, इस c को इसके नीचे ले आऊं और a को इसके नीचे ले आऊं, तो ये बनता है sine gamma by C is equal to sine alpha by A. I hope ये समझ में आया होगा आपको। तो इस तरह से मैंने ये रेशियो निकाला है ना, आप देख सकते हैं ये this equals to this proof कर दिया। अब ऐसे ही एक और किसी दूसरे वर्टेक्स से, या तो इससे या तो इससे, एक ड्रॉ कर लो एल्टीट्यूड, और उसी तरह से एल्टीट्यूड की वैल्यू दो बार दो ट्राइंगल से लिख करके इक्वेट करो। यहां भी तो वही किया ना हमने, एक एल्टीट्यूड ड्रॉ किया और उस एल्टीट्यूड की वैल्यू को दो ट्राइंगल से लिखा, बगल बगल के ट्राइंगल से। इसी तरह सेम चीज किसी एक और वर्टेक्स से कर लो, यहां से एक वर्टेक्स से एल्टीट्यूड ड्रॉ करो और एक ट्राइंगल और दूसरे ट्राइंगल दोनों में परपेंडिकुलर की लेंथ को लिख करके इक्वेट कर लो, तो आपको ये रिलेशन इसके इक्वल मिल जाएगा। तो तीनों इक्वल प्रूफ हम कर सकते हैं, है ना। दिस इज साइन रूल, इसको ध्यान रखना है अपने को। अब सवालों में कैसे क्लिक करेगा, क्वेश्चन में ट्राइंगल देख करके कैसे थॉट आएगा किसी को कि अपने को इसमें साइन रूल लगाना चाहिए, तो इसका एक छोटा सा तरीका है कि आपको कभी भी ट्राइंगल में एक साइड दे रखा हो और जो साइड दे रखा हो उसी के सामने वाला एंगल आपको दे रखा हो, कोई एक साइड दे दिया ट्राइंगल का, और जो साइड साइड दिया उसी के ठीक सामने वाला एंगल भी क्वेश्चन में मेंशन्ड है। ऐसे केस में आपको साइन रूल क्लिक करना चाहिए। अगर आपको बाकी के साइड्स और एंगल्स निकालने हैं तो आपको साइन रूल क्लिक करना चाहिए। जैसे कि एग्जांपल के थ्रू देखते हैं यहाँ पर एक, जैसे इस क्वेश्चन को देखो बच्चों, इस क्वेश्चन में, इस ट्राइंगल में आपको ये साइड दिया हुआ है कि ये टू है, टू यूनिट्स, और ये वाला साइड भी दिया हुआ है, ये है टू रूट टू यूनिट्स, और इसके सामने वाला एंगल दिया हुआ है नाइंटी डिग्री है ये। और क्वेश्चन ने बोला है कि रिमेनिंग एंगल्स और साइड्स अपने को पता करने हैं। देखो बच्चों, जैसे ही मुझे एक साइड दिखाई दिया कि ये टू रूट टू साइड दिया है क्वेश्चन में, और ठीक इसके सामने वाला एंगल 90 डिग्री भी दिया हुआ है क्वेश्चन में, मुझे तुरंत थॉट आता है किसका, साइन रूल का। तो मैं लगाता हूं साइन रूल इसमें, ये वाला साइड टू रूट टू अपॉन ये वाला एंगल का साइन, साइन 90, ठीक है। This will be equals to, इस एंगल को मैं अल्फा बोल लेता हूं और इस एंगल को मैं बीटा बोल लेता हूं, ठीक है। तो क्या आएगा चेक करना, तो ये साइड है टू अपॉन इसके सामने वाले एंगल का साइन, साइन अल्फा। देखो बच्चों, ये वैल्यू साइन 91 बनेगा, ये टू और टू कैंसिल आउट हो जाएगा, साइन अल्फा यहां से वैल्यू मिलती है अपने को वन बाई रूट टू, जिससे हमें समझ में आता है कि अल्फा की वैल्यू कितनी होगी बच्चों, 45 डिग्री, ठीक है। तो ये वैल्यू 45 डिग्री हो गई, ये 45 हुआ। अब इसके आगे हम बहुत सिंपल ज्योमेट्री से बीटा निकाल सकते हैं कि ये एंगल 45 है, ये 90 है, तो ट्राइंगल का एंगल सम प्रॉपर्टी कि सारे एंगल का सम 180 होता है, तो ये वाला भी जो मिलेगा, ये वाला एंगल भी 45 हो जाएगा, आप चेक कर सकते हैं 45 90, तो इसको भी 45 होना ही पड़ेगा सम को 180 होने के लिए, इसलिए ये वैल्यू भी कितनी हो गई बच्चों, 45 डिग्री। अब देखो आप ये दोनों एंगल सेम हो गए 45 45, तो ये आइसोसेलेस ट्राइंगल बन गया। आइसोसेलेस ट्राइंगल में इक्वल साइड्स, इक्वल एंगल वाले साइड्स भी आपस में बराबर होते हैं, तो ये 2 है अगर, तो ये भी 2 होगा, या आप फर्दर चाहो तो पाइथागोरस भी लगा सकते हो, है ना, ये साइड निकालने के लिए। तरीके बहुत सारे हो सकते हैं, जरूरी नहीं है कि वो क्वेश्चन साइन रूल से ही सॉल्व हो रहा हो, पर साइन रूल से कैसे करना है वो इस सवाल में आपको समझाने की मैंने कोशिश की है। हालांकि इस सवाल को पाइथागोरस से भी कर सकते थे कि ये वाला एंगल 2 है, ये वाला साइड 2 है, ये वाला टू रूट टू हो जाएगा हाइपोटेनस 90 के सामने वाला, तो पाइथागोरस लगा करके ये साइड हम 2 निकाल सकते थे। जैसे ये साइड 2 आता तो हम बोलते दोनों साइड बराबर है तो दोनों एंगल बराबर होंगे, एक एंगल 90 है और इन दोनों का सम भी 90 होना है, इसलिए दोनों को 45 होना पड़ेगा। ऐसे भी इसको सोच सकते थे हम, बट साइन रूल से कैसे करना है वो आपको मैंने करके दिखाया। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। जैसे साइन रूल हमने देखा कि एक तरीका है, ज्योमेट्रिकल एक रिलेशन है एंगल्स और साइड्स के बीच में, वैसे ही कोसाइन रूल, ये दूसरा रूल है, तो हेडिंग डालना कॉपी पे, कोसाइन रूल फॉर ट्राइंगल्स। इससे भी बच्चों हम यही करने वाले हैं, हम ट्राइंगल के साइड्स और एंगल्स को रिलेट करने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर जो एंगल आएगा वो cos of the angle relate होगा। जैसे साइन रूल में sine of the angle relate हुआ था, वैसे यहाँ पे cos of the angle relate होगा। तो पहले देखते हैं कि कोसाइन रूल है क्या। जैसे इस ट्राइंगल में देखो बच्चों, आपको ये साइड दिया हुआ है ए, उसका एडजेसेंट साइड बी पता है और उन दोनों के बीच का एंगल पता है मान लो, है ना। तो दो साइड्स पता हो और जो दो साइड्स पता है उनके ही बीच का एंगल पता हो, तो तीसरा साइड जो बचा उसको आप डायरेक्टली लिख सकते हो ये पहले वाले साइड का स्क्वायर प्लस दूसरे वाले साइड का square minus two A B cos theta, minus two A B theta यहाँ पे क्या है, वही दो साइड्स के बीच का जो एंगल है वो यहाँ पे थीटा है, है ना। इसको याद रखने के लिए ऐसे भी दे, देख सकते हो, ऐसा लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर खोल दिया हो किसी ने, बस टू ए बी वाली टर्म में कॉस थीटा मल्टीप्लाइड है, ये एक्स्ट्रा है, तो ऐसे याद रखने के हिसाब से बताया कि आप याद भी रख सकते हो, है ना। तो c, तो a माइनस बी का whole square, a square plus b square minus two A B और साथ में कॉस थीटा और मल्टीप्लाइड है। तो थीटा क्या है यहाँ पे, जो दो साइड्स हैं उनके बीच का एंगल ए और बी, है ना, हमें सी निकालना है, तो ए और बी और उनके बीच का एंगल थीटा, ठीक है। इसको भी हम प्रूव कर सकते हैं। अच्छा सिर्फ यही नहीं, जैसे मान लो अपने को ये वाला एंगल दिया हुआ है अल्फा फॉर एग्जाम्पल, और बी निकालना हो, ए और सी पता हो, ध्यान से सुनना मेरी बात, क्या बोला मैंने कि ए और सी पता है और उनके बीच का एंगल अल्फा पता है और ये सामने वाला साइड बी निकालना है, तो इसको ऐसे भी सोच सकते हैं अपन कि B square is equals to जो साइड निकालना है और जो दो साइड पता है उनका ऐसे लिखो A square plus C square minus two A C into cos of angle between them which is alpha, है ना। तो ऐसा, तो ये एक्सप्रेशन भी हम लिख सकते हैं। सिमिलरली मान लीजिए ये वाला एंगल बीटा है, आपको बी और सी पता है और निकालना है ए, तो सेम चीज हम ए के लिए लिख सकते हैं, ए स्क्वायर है ना जो निकालना है, और सी और बी पता है, उनके बीच का एंगल पता है, तो ऐसा कर सकते हैं अपन C square plus B square minus two B into C into cos of beta, beta B और सी के बीच का एंगल है। तो आप देख सकते हैं कैसे साइड्स और एंगल, एंगल का कॉस एक्चुअली वो रिलेट हो रहा है आपस में, है ना। तो सी स्क्वायर ऐसे लिख सकते हैं, बी स्क्वायर को ऐसे लिख सकते हैं और ए स्क्वायर को ऐसे लिख सकते हैं कोसाइन रूल से। अब ये रूल आया कैसे, थोड़ी सी चर्चा उस बारे में करते हैं। तो मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूं आपको कैसे ये रूल निकल के आया है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं बच्चों, अगेन यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देता हूं, एल्टीट्यूड, ठीक है।
अब इस ट्राइंगल में देखो ये ए है, ये एंगल थीटा है, तो इस वाली लेंथ को मैं क्या लिख सकता हूं? इस वाली लेंथ को आप ध्यान से देखो, इसको मैं एक बार के लिए पी बोल लेता हूं, है ना। इस ट्राइंगल में आप साइन थीटा लिखोगे तो पी आएगा, साइन थीटा ध्यान से देखना, sine theta is P by A, तो basically A sine theta P की वैल्यू आ गई। पी की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, चेक करना, A sine theta. I hope समझ में आया होगा, है ना। तो ये ए साइन थीटा हो गया, इसकी वैल्यू, है ना। तो this is A sine theta, A sine theta. अब वैसे ही इसी ट्राइंगल में मैं इस वाली लेंथ को लिखने की कोशिश करता हूं, इस वाली लेंथ को थोड़ा ध्यान देना कैसे लिखेंगे ये वाली लेंथ। तो ये वाली लेंथ लिखने के लिए मैं इसको एक बार के लिए एक्स रीड कर लेता हूं, एक्स रीड कर लिया इसको। तो इस ट्राइंगल में कॉस थीटा लिखूंगा तो एक्स इन्वॉल्व होगा, तो इस ट्राइंगल में कॉस थीटा लिखता हूं, cos theta, cos theta is base upon hypotenuse, तो बेस हो गया एक्स, है ना। तो यहाँ पे x upon hypotenuse is a. So what is x actually? X क्या आता है बच्चों, ध्यान दो, ए कॉस थीटा, क्या आया? ए कॉस थीटा, ये एक्स की वैल्यू आ गई, है ना। अब इस ट्राइंगल में आकर के हमें सिंपली पाइथागोरस लगाना है और हमारा रिजल्ट आ जाएगा। तो इस वाले ट्राइंगल में आते हैं, ये सी है हाइपोटेनस, ये एक साइड हो गया राइट एंगल ट्राइंगल का, इस राइट एंगल ट्राइंगल का, जो कि है ए साइन थीटा। वैसे ही इस लेंथ को ध्यान से देखो ये कितना है, आपको ध्यान देगा तो ये दिखाई पड़ेगा कि ये बी है और ये एक्स है, तो ये बी माइनस एक्स हो गया और एक्स की वैल्यू है ए कॉस थीटा, ठीक है। अब इस ट्राइंगल में पाइथागोरस लगाता हूं मैं, ध्यान से देखना क्या होता है। C square hypotenuse square is this side का square which is A sine theta का होल स्क्वायर प्लस ये वाली लेंथ का होल स्क्वायर, है ना। अब देखो बच्चों ये वाली लेंथ क्या है, बी माइनस एक्स, मैं एक्स की वैल्यू पुट कर लूंगा यहाँ पे। एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स की वैल्यू है ए कॉस थीटा, अभी अभी निकाला था हमने ए कॉस थीटा, तो यहाँ पे ए कॉस थीटा रखा हमने, इसका होल स्क्वायर। इनके स्क्वायरिंग्स खोलते हैं अपन, है ना, देखते हैं क्या होता है। तो ये मिलता है अपने को A sine A square sine square theta plus उसका स्क्वायरिंग खोलते हैं तो ये मिलता है B square plus A square cos square theta minus two A B cos theta. ध्यान देना इस बात पर, है ना। I hope ये समझ में आया होगा। देखो बच्चों ये वाली टर्म और ये वाली टर्म को मिला करके हम ए स्क्वायर लिख सकते हैं। आप ए स्क्वायर कॉमन लोगे तो वहां पे sine square plus cos square बनेगा और sine square plus cos square की वैल्यू वन होती है, तो ये किस में बदल जाता है, तो C square comes out to be A square plus B square minus two A B cos theta. देखो वो रिजल्ट प्रूव हो गया। तो इस तरह से इस रिजल्ट को ज्योमेट्री के थ्रू और Trigonometry की हेल्प लेकर के हम प्रूव कर सकते हैं। तो एनीवेज अब ये रिजल्ट अपने को ध्यान रखना है और डायरेक्टली सवालों में हम यूज करेंगे जब अपने को किसी ट्राइंगल में कोई ज्योमेट्रिकल पैरामीटर वगैरह या एंगल साइड्स निकालने पड़े, इसको डायरेक्टली हम अप्लाई कर सकते हैं। मूव करते हैं। इसी पर एक सवाल दे रखा है मैंने। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात कि अब क्वेश्चन में हमें ये कैसे थॉट आएगा देख करके, क्या देखकर ये थॉट आएगा कि अपने को इस ट्राइंगल में कोसाइन रूल लगाना चाहिए। तो एक तरीका, एक थॉट आने का मेथड ये हो सकता है कि आपको कोई दो साइड गिवन हो क्वेश्चन में और जो दो साइड गिवन है क्वेश्चन में उनके बीच का एंगल भी गिवन हो, तो आपको कोसाइन रूल क्लिक करना चाहिए, है ना। कि यहाँ पे कोसाइन रूल क्या था, ध्यान करो, c square equals to a square plus b square minus two a b cos theta, है ना। तो या तो अपने को दो साइड पता हो और उनके बीच का एंगल पता हो, तो तीसरा साइड निकालने के लिए कोसाइन रूल क्लिक कर सकता है। वैसे ही या तो तीनों साइड्स पता हो, ऐसा भी हो सकता है कि आपको सी पता हो, ए पता हो, बी पता हो और एंगल निकालने को बोल दे, तो भी क्लिक कर सकता है कि तीन साइड्स दे दिए और कोई एंगल निकालने को बोल दिया, तो भी कोसाइन रूल का थॉट दिमाग में आ सकता है। हालांकि इस क्वेश्चन की अगर बात करें तो अपने को दो साइड्स दिए हुए हैं और एक एंगल उनके बीच का एंगल दिया हुआ है, तो इसी को मैं सी बोल लेता हूँ, let us call it C. तो कोसाइन रूल से c square is a square, तो एक साइड का square which is two square plus दूसरे साइड का square which is two root two का whole square minus two into एक साइड फिर दूसरा side two a b cos theta, cos of angle between them which is cos 45। ठीक है बच्चों, अब इसको वैल्यूज को सॉल्व करते हैं। तो सी स्क्वायर की वैल्यू आती है अपने पास 4, यहां से वैल्यू आएगी 8, है ना, टू रूट टू का स्क्वायर फोर इंटू टू एट हो गया, माइनस ये हो गया एट रूट टू और cos forty five is one by root two. देखो बच्चों ये कैंसिल आउट होकर के एट एट भी खत्म हो जाएगा और यहाँ से सी स्क्वायर की वैल्यू 4 या सी की वैल्यू 2 आती है। साइड है सी, नेगेटिव नहीं हो सकता, इसलिए सिर्फ 2 लिया है इसकी वैल्यू, है ना। तो सी की वैल्यू भी 2 हो गई, तो ये वैल्यू भी अपने पास 2 आ गई, ये भी 2 है, तो ये एंगल 45, तो ये एंगल भी 45 हो जाएगा और ये दोनों 45, इनका सम 90 हो गया, तो इस एंगल को 90 होना ही पड़ेगा। और इस तरह से हमने बाकी रिमेनिंग साइड्स और एंगल्स निकाल लिए। तो I hope ये समझ में आया होगा आपको, बहुत सिंपल सी बात है, sine rule and cosine rule. आगे मूव करते हैं बच्चों, एक और क्वेश्चन है। जैसे इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि theta is angle between P Q and Q R, मतलब इस एंगल को वो थीटा बोल रहा है, ठीक है, shown in the figure. Then अब कुछ ऑप्शंस हैं जिसपे अपने को साइन थीटा कॉस थीटा की वैल्यूज निकालनी है। तो पहले वीडियो को पॉज करके एक बार खुद से ट्राई कर लो, और जरूरी नहीं है कि हम सवाल में साइन रूल और कोसाइन रूल ही सोचें, आप बेसिक जो 10 तक आपने ज्योमेट्री पढ़ी है उसको भी आप यूज कर सकते हैं, है ना। तो एक बार पॉज करके सवाल सॉल्व करना, मैं सीधा सोल्यूशन पे आ रहा हूं और फिर सोल्यूशन देखना।
जैसे अपने को ऑप्शंस में आप देख सकते हो, इस थीटा का ही कॉस, टेन, साइन ये सब निकालना है अपने को, है ना। तो कैसे क्या करें क्वेश्चन में, तो अगर मैं सिंपल सोचूं तो एक तरीका तो यहाँ पे हो सकता है कोसाइन रूल, है ना, कि दो तीनों साइड्स पता है अपने को, अपन सीधा कोसाइन रूल लगाएंगे तो ये कॉस थीटा की वैल्यू अपने को मिल जाएगी, है ना। एक तरीका तो वो हो सकता है। और कॉस थीटा मिल गया तो हम साइन थीटा निकाल सकते हैं, और साइन थीटा मिल गया कैसे लगाएंगे यहाँ पे, एक तरीका ये हो सकता है कि इसमें हम कोसाइन रूल लगाएं, लगाते हैं। देखो तो इस दोनों साइड्स को मैं ए और बी मानता हूं और इसको सी मान, इसको सी रीड कर लेता हूं। तो मैं रीड करूंगा C square is A square plus B square minus two A B cos theta, है ना। तो अब यहाँ पुट करते हैं वैल्यू को, ये सिक्स का स्क्वायर बनेगा, ये बनेगा सिक्स का स्क्वायर प्लस एट का square minus two into six into eight into cos theta, ठीक है। देखो बच्चों, ये सिक्स स्क्वायर से सिक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे अपने पास एक एट बचता है, तो एक एट से एक एट भी कैंसिल आउट हो जाएगा। तो कॉस थीटा की जो वैल्यू यहाँ मिलती है वो मिल, कॉस थीटा की वैल्यू मिलती है eight upon twelve which is actually two by three, है ना, टू बाई थ्री। तो ये ए ऑप्शन तो करेक्ट है, टू बाई थ्री। अब कॉस थीटा मिल गया आपको, तो आप आइडेंटिटी से साइन थीटा निकाल सकते हैं। Cos square theta plus sine square theta, इसकी वैल्यू वन होती है, है ना। तो ध्यान देना यहाँ पे कॉस थीटा पता है, उसका स्क्वायर करके यहाँ पुट करता हूं तो ये क्या बनता है, four by nine plus sine square is one. तो साइन स्क्वायर की वैल्यू बनती है, आप चेक करो, one minus four by nine which is actually five by nine. ये साइन स्क्वायर है, तो साइन थीटा क्या बनेगा, रूट फाइव बाई थ्री। तो इससे बी भी करेक्ट हो गया। अब इन दोनों को डिवाइड कर लें, साइन थीटा और कॉस थीटा को, तो आपको टेन थीटा की वैल्यू मिल जाएगी। आप देख सकते हैं वो रूट फाइव बाई टू आएगा, मेरे को पेन उठाने की भी जरूरत नहीं है। Sine theta upon cos theta करो तो वो रूट फाइव बाई टू आएगा, जो कि सी ऑप्शन में है, तो ये सी ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, है ना। तो ये एक तरीका था इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का यूजिंग कोसाइन रूल, पर जरूरी नहीं है क्वेश्चन को हम कोसाइन रूल से भी करें। हालांकि इस सवाल को मैं एक और तरीके से करके दिखाता हूँ। तो सिंपल नाइन टेन तक की जो ज्योमेट्री है हम उससे भी इस सवाल को सॉल्व कर सकते थे। कैसे, देखो देखो बच्चों, जैसे इस क्वेश्चन में अगर मैं को दिखाई देगा, ध्यान से देखूं तो सिक्स और सिक्स, तो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है। ये वाला एंगल थीटा बोला इन्होंने, इस एंगल को थीटा बोला है। मैं यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दूंगा अगर, तो मानते हो ये मीडियन भी होगा। आइसोसेलेस ट्रायंगल में इक्वल साइड्स के जो वर्टेक्स हैं उससे आप एल्टीट्यूड ड्रॉ करते हो तो वो मीडियन भी होता है, मतलब ये वाली लेंथ और ये वाली लेंथ बराबर होगी, तो ये लेंथ फोर हो गई। अब आप सीधा इस ट्राइंगल में कॉस थीटा लिख सकते हैं, ये राइट एंगल ट्राइंगल हो गया, तो इस राइट एंगल ट्राइंगल में सीधा मैं कॉस थीटा और साइन थीटा की वैल्यू लिख सकता हूँ, है ना। ये सिक्स है, ये फोर है, तो कॉस थीटा की वैल्यू हो जाएगी फोर बाय सिक्स, ठीक है बच्चों, तो ये आ जाएगा टू बाई थ्री।
आई होप समझ में आया होगा आपको, है ना। वैसे ही परपेंडिकुलर निकाल लो यहाँ पे, परपेंडिकुलर कैसे निकालोगे, तो हाइपोटेनस का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर इस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, तो 36 माइनस 16 इज 20, तो परपेंडिकुलर आ जाएगा रूट ट्वेंटी, है ना। अब साइन थीटा निकालने के लिए क्या करोगे, तो रूट ट्वेंटी अपॉन सिक्स, है ना, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, उससे आपको ये वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। और सिमिलरली टेन थीटा निकालने के लिए क्या करोगे, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो रूट ट्वेंटी बाय फोर, उससे आपको ये वाली वैल्यू मिल जाएगी। तो ये भी एक तरीका हो सकता था क्वेश्चन को सॉल्व करने का without even using cosine rule, but अपने को कोसाइन रूल की भी प्रैक्टिस करनी थी, इसलिए मैंने कोसाइन रूल से भी सवाल को करके दिखाया। चलो आगे मूव ऑन करते हैं बच्चों। अब हम आते हैं इस पर, maximum and minimum values of some useful trigonometric functions. तो कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू की हम बात करेंगे। जैसे कि सबसे पहले तो बहुत सिंपल सी बात लिखिए, साइन थीटा है मान लीजिए, तो साइन थीटा, थीटा की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, है ना, 0, 10, 90 डिग्री कुछ भी हो, एनीथिंग, 90 से ज्यादा क्यों ना हो, उसकी वैल्यू मैक्सिमम जो हो सकती है वो हो सकती है 1, और मिनिमम कितनी होगी, माइनस वन। मतलब साइन थीटा की वैल्यू 1 से ज्यादा नहीं हो सकती और साइन थीटा की वैल्यू माइनस वन से कम भी नहीं हो सकती, मतलब जैसे minus two, minus three, no, not possible, sine theta की वैल्यू ऐसी वैल्यूज नहीं हो सकती। सिमिलरली कॉस के भी मैक्सिमम मिनिमम की बात की हुई हमने यहाँ पे कि कॉस की जो वैल्यूज है वो कहां से कहां वेरी कर सकती है। तो आप यहाँ पे एंगल कुछ भी पुट करो, यू पुट एनी एंगल, आपको जो वैल्यू है वो माइनस वन से छोटा मिलेगा ही नहीं और 1 से ज्यादा मिलेगा ही नहीं, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है। हालांकि मैथ्स में जब ट्रिग्नोमेट्री का चैप्टर पढ़ेंगे वहां पे और डिटेल में इनके बारे में बात की जाएगी। अभी हम Physics के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं बच्चों, तो इतना इंफॉर्मेशन काफी है आपके लिए फिलहाल कि साइन थीटा की वैल्यू मैक्सिमम 1 और मिनिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, माइनस वन, है ना। अच्छा, वैसे कॉस थीटा की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, 1। हालांकि आपको पता भी है कि 1 कब आता है, जैसे साइन थीटा 1 कब आता है, 90 डिग्री पे, और कब कब आता है आप याद करो, मैंने बताया था। तो four n plus one pi by two, four n plus one pi by two, इस फॉर्मेट का एंगल जब भी रहेगा तो वो 1 आता है, और four n minus one into pi by two, ऐसे फॉर्मेट का एंगल रहता है तो वो हमेशा माइनस वन आता है, है ना। तो मैक्सिमम 1 हो सकता है वैल्यू, माइनस वन मिनिमम हो सकता है। वैसे कॉस थीटा का वैल्यू 1 कब आता है याद करो, आपको बताया था मैंने एक्सट्रीम एंगल्स की जब वैल्यूज आपको पढ़ाया था तो वहां बताया था कि कॉस थीटा 1 कब होता है, तो हमेशा इवन पाइस पर, इवन पाइस पर 0 पे, 2 पाई, 4 पाई, इन पर वो 1 बनेगा, और ऑड पाइस पर मतलब पाई, 3 पाई, 5 पाई, इन पर वो माइनस वन बनेगा। तो कॉस थीटा की वैल्यू मिनिमम माइनस वन हो सकती है और मैक्सिमम 1 हो सकती है। चलो ये तो हो गया दो बातें जो अपने को ध्यान रखनी है। अब इसी के बेसिस पर एक और चीज है जो अपने को काफी काम आती है Physics में, वो है ऐसे एक्सप्रेशंस की वैल्यू। सर कैसे एक्सप्रेशंस की, मतलब अगर आपको कॉस दिख रहा है किसी एंगल का और साथ में प्लस या माइनस हो कुछ भी, यहाँ पर साइन हो किसी एंगल का, है ना, तो बेसिकली ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट में ऐसे लिखा जाता है। अब कॉस का कोई कोफिशिएंट है लेटेस्ट से, साइन का कोई कोफिशिएंट है बी। ध्यान रखना है जिस एंगल का कॉस है उसी एंगल का साइन है और आपस में ऐड या सब्ट्रैक्ट टाइप से हो रहे हैं, ऐसे एक्सप्रेशंस हो। तो आपको क्या करना है, जो कॉस का कोफिशिएंट है और साइन का कोफिशिएंट है उसको देख लो, उनको स्क्वायर करके ऐड करो और रूट ओवर ले लो, स्क्वायर करके ऐड करो और रूट ओवर ले लो, वो उसकी मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी और मिनिमम वैल्यू उसी का माइनस टाइम्स। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर मैं आपसे बोलूं कि three sine theta plus cos theta ऐसा कुछ लिखा हुआ है, मैं बोलूं कि इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, तो ये इसी फॉर्मेट का एक्सप्रेशन है, चेक करो, जिस एंगल का साइन है उसी एंगल का कॉस है, आपस में ऐड हो रहे हैं। तो साइन का कोफिशिएंट क्या है थ्री और कॉस का कोफिशिएंट कुछ नहीं लिखा है तो यहाँ वन लिखा है, वन है, ठीक है। तो क्या आएगा इसका मैक्सिमम वैल्यू अगर मैं पूछूं तो, तो इसका स्क्वायर थ्री का स्क्वायर प्लस इसके कोफिशिएंट का स्क्वायर वन का स्क्वायर का रूट ओवर ले लो, तो ये बच्चों बनेगा रूट टेन। तो मैक्सिमम वैल्यू इसकी रूट टेन हो जाएगी और minimum value minus root ten हो जाएगी, ठीक है। डायरेक्टली अपन इसको यूज कर सकते हैं सवालों में, है ना। अब ये कैसे, ये कैसे पता चला अपने को कि ये वैल्यूज मैक्सिमम मिनिमम होंगी, तो उसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूं आपको यहाँ पे कि कैसे अपने को पता चला कि वो वैल्यू, अ, मैक्सिमम होगी, ये मिनिमम होगी और ये मैक्सिमम वैल्यू होगी ऐसे एक्सप्रेशंस के लिए। तो इसको मैं यहाँ पे थोड़ा सा प्रूफ करके दिखाता हूँ। जैसे मान लो बच्चों ये जो एक्सप्रेशन है a sine theta, a sorry a cos theta, a cos theta, ध्यान देना थोड़ा सा यहाँ पे, है ना, प्लस बी साइन थीटा, ये एक्सप्रेशन है। मैं खुद से इसको सॉल्व करने के लिए, इसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू को पता करने के लिए इनके कोफिशिएंट के स्क्वायर को खुद से ऊपर नीचे ये लेकर के, कोफिशिएंट के स्क्वायर को ऐड करके रूट ओवर लेकर के इस टर्म को मैं ऊपर भी और नीचे भी खुद से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देता हूं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा किसी एक्सप्रेशन में सेम वैल्यू से मल्टीप्लाई डिवाइड करो। ये ए स्क्वायर लिखा है ना बच्चों, स्क्वायर लिखा है ए, सेम नंबर से मल्टीप्लाई डिवाइड करूं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा किसी एक्सप्रेशन में, तो वही किया मैंने। अब इस वाली टर्म को इस ब्रैकेट के अंदर लेके जाओ तो क्या बनता है, ध्यान देना, ऊपर एक टर्म बची हुई है a square plus b square का रूट ओवर, ठीक है। इसको अंदर लेके गए तो क्या बनता है, ध्यान देना थोड़ा सा, a upon a square plus b square का root over into cos theta, ठीक है। और क्या बनेगा आगे चेक करो, प्लस बी अपॉन यही वाली term a square plus b square का root over into sine theta.
आई होप यहाँ तक समझ में आया होगा आपको। अब देखो बच्चों, इसको आप ऐसे देख सकते हैं ए और बी कि एक राइट एंगल ट्राइंगल, हाइपोथेटिकल एक राइट एंगल ट्राइंगल मान लो, जिसका एक साइड ए है, एक साइड बी है, और ये वाला हाइपोटेनस हो जाएगा A square plus B square का रूट ओवर। इस एंगल को मैं फाई बोल दूं, फाई, ठीक है। ऐसे खुद से माना मैंने कि एक राइट एंगल ट्राइंगल है जिसका एक साइड ए है, एक साइड बी है, और हाइपोटेनस कितना हो गया, A square plus B square का रूट ओवर। तो बच्चों आप खुद देखो, ये जो टर्म है ना, ये वाली टर्म, इसको आप क्या देख सकते हो, इस ट्राइंगल से अगर रीड करोगे तो ये साइन फाई है। कोई एंगल ऐसा फाई है जिसका साइन लिखा हुआ है, फाई में भी सम एंगल। तो ये क्या बन गया बच्चों, A square plus B square का रूट ओवर, यहां पे बना साइन फाई कॉस थीटा। मतलब कोई एक एंगल ऐसा होगा फाई जिसके राइट एंगल साइड्स ए और बी होंगे और hypotenuse A square plus B square होगा। तो साइन फाई क्या होता, वही तो लिखा हुआ है यहाँ पे, तो मैं इसको साइन फाई लिख लेता हूं। और वैसे ही ये जो टर्म है बच्चों, देखो यहाँ इस ट्राइंगल से वो कॉस फाई लिखा हुआ है, तो ये बनेगा कॉस फाई साइन थीटा। अब देखो इसको ध्यान से, ये जो टर्म है ना बच्चों, ये कोई फॉर्मूला आपको ध्यान आएगा, हाँ ये किसका फॉर्मूला है, sine of A plus B का। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, A square plus B square का रूट ओवर, और यहां पे क्या बचा, sine of phi plus theta, ये बन गया। अब में से कोई पूछे कि इस पूरे की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, देखो बच्चों ये एक कांस्टेंट चीज है मल्टीप्लाई में इसके साथ, तो इसकी जब वैल्यू मैक्सिमम होगी तो इस पूरे एक्सप्रेशन की वैल्यू मैक्सिमम होगी। तो sine of any angle, sine angle कुछ भी हो, इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, अभी अभी बताया, साइन की मैक्सिमम वैल्यू वन हो सकती है। तो इस पूरे एक्सप्रेशन की आप खुद सोचो मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी। तो जब ये तो एक कांस्टेंट चीज है, तो जब इसकी मैक्सिमम वैल्यू आएगी तब ये पूरा एक्सप्रेशन मैक्सिमाइज हो जाएगा, और इसकी मैक्सिमम वैल्यू वन होती है, तो इस पूरे एक्सप्रेशन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो गई बच्चों, A square plus B square का रूट ओवर। इसी तरह से इस पूरे एक्सप्रेशन की मिनिमम वैल्यू कोई पूछे तो जब इसकी वैल्यू मिनिमम, क्योंकि ये तो कांस्टेंट है, तो जब इसकी वैल्यू मिनिमम होगी तो इस पूरे एक्सप्रेशन की वैल्यू मिनिमम होगी। तो इस टर्म जो साइन का टर्म है इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी होती है, तो एंगल कुछ भी हो अंदर, साइन की मिनिमम वैल्यू होती है माइनस वन, तो इस पूरे एक्सप्रेशन की मिनिमम वैल्यू हो जाएगी minus of root over of A square plus B square. और इस तरह से ये एक्सप्रेशन हम लोग प्रूव कर सकते हैं। हालांकि प्रूफ पर एक बार बस जानने के लिए, नॉलेज के लिए आपको बता दिया, अब ध्यान रखने वाली बात बस इतनी सी है, वो पूरा प्रूफ ध्यान नहीं रखना अपने को। क्या ध्यान रखना है बच्चों, इतना सा ध्यान रखना है कि इस तरह के एक्सप्रेशन का मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए कोफिशिएंट्स का स्क्वायर करके रूट ओवर कर दो, ऐड करके, और उसमें माइनस लगा दो तो मिनिमम वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, चलो तो सवालों में इसको यूज करते हैं, है ना।
जैसे एक सवाल यहाँ पे ये है टू साइन एक्स इसकी मैक्स और मिनिमम वैल्यू पूछ रहा है। तो इसी तरह से देख सकते हो ये कांस्टेंट है बच्चों और ये साइन एक्स तो साइन एक्स की जब वैल्यू मैक्सिमम पुट करोगे तो ये पूरा एक्सप्रेशन मैक्सिमाइज हो जाएगा। तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू हो गई प्लस टू है ना? क्योंकि साइन एक्स की मैक्सिमम वैल्यू वन है तो आप वन पुट करो तो ये टू आ जाएगा। और वैसे ही मिनिमम वैल्यू की बात करें तो साइन एक्स की मिनिमम वैल्यू माइनस वन है तो जब इसको माइनस वन पुट करोगे तो ये पूरी वैल्यू मिनिमाइज हो जाएगी और वो कितना आ जाएगा? माइनस टू ठीक है? चलो नेक्स्ट अब जैसे ये है, यहाँ अकेला साइन एक्स या अकेला कॉस एक्स नहीं है, सिर्फ़ अकेला साइन एक्स हो, तब उसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू से काम चल जाएगा। वन है maximum value minimum value minus one है, वो पुट करके काम चल जाता है। यहाँ पे साइन एक्स कॉस एक्स दोनों साथ में, जब ये मैक्सिमाइज हो रहा होगा तो ये मैक्सिमम नहीं होगा, जब ये मैक्सिमम होगा तो ये मैक्सिमम नहीं होगा। तो ऐसे एक्सप्रेशन की मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू अभी अभी निकालना सिखाया कि कोफिशिएंट्स का स्क्वायर करो तो इसको ए रीड कर लो, इसको बी रीड कर लो तो three square plus four square का रूट ओवर तो ये फाइव आ जाएगा बच्चों। तो मैक्सिमम वैल्यू इसकी पाँच हो जाएगी और मिनिमम वैल्यू माइनस पाँच, ठीक है? ध्यान रखना वैल्यू सिर्फ़ पाँच और माइनस पाँच नहीं है, इन बिटवीन इसकी value in between minus minimum value minus पाँच है और मैक्सिमम वैल्यू पाँच है। मतलब इस एक्सप्रेशन की वैल्यू माइनस पाँच से पाँच के बीच में एक्चुअली कुछ भी हो सकती है है ना? हमने सिर्फ़ मैक्सिमम मिनिमम पूछा, इसलिए मैक्सिमम पाँच और मिनिमम माइनस पाँच। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन पहले खुद से ट्राई कर लो एक बार पॉज करके, और फिर सोल्यूशन पे यहाँ से चेक करना। इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है बच्चों, एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है six sine x plus eight cos x, और इस एक्सप्रेशन की वैल्यूज क्या क्या इनमें से पॉसिबल है ये पूछ रहा है। अभी भी बताया आपको कि ऐसे एक्सप्रेशंस है ना, जिनमें साइन जिस एंगल का है कॉस भी उसी एंगल का है, वो आपस में ऐड हो रहे हो इस तरह से या सब्ट्रैक्ट हो रहे हो, तो आप सीधा इसका मैक्सिमम वैल्यू लिख सकते हैं, कोफिशिएंट्स का स्क्वायर कर लो, ठीक है, और रूट ओवर ले लो। देखो बच्चों ये 36 बनेगा, ये 64 बनेगा, तो ये रूट हंड्रेड हो गया, जो कि बेसिकली 10 के बराबर है। तो इस एक्सप्रेशन का मैक्सिमम वैल्यू 10 हो जाएगा और मिनिमम वैल्यू माइनस टेन। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, इस एक्सप्रेशन का मैक्सिमम वैल्यू 10 है, 10 से ज्यादा नहीं हो सकता, पर 10 से कम तो हो सकता है, हाँ हो सकता है। और माइनस टेन इसका मिनिमम वैल्यू है, मतलब माइनस टेन से और छोटा नहीं हो सकता, पर माइनस टेन तक कुछ भी हो सकता है। तो टेन और माइनस टेन खाली इसकी वैल्यूज नहीं है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू टेन है, मिनिमम वैल्यू माइनस टेन है, मतलब इस एक्सप्रेशन की वैल्यू माइनस टेन से टेन के बीच में कुछ भी हो सकती है, है ना। तो अब देखते हैं माइनस टेन से टेन के बीच में क्या क्या है। तो टेन, हाँ बिल्कुल पॉसिबल है, मैक्सिमम वैल्यू ही टेन है। माइनस ट्वेल्व ये पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि इसकी मिनिमम वैल्यू माइनस टेन है, तो माइनस टेन से छोटा इसकी वैल्यू हो ही नहीं सकती, तो ये पॉसिबल नहीं है। Minus three, yes, minus three lies between minus ten and ten, तो टेन और माइनस टेन के बीच में जो भी वैल्यूज है वो सारी पॉसिबल होंगी, तो माइनस थ्री भी पॉसिबल हो जाएगा, तो ये भी करेक्ट हो गया। नाइन, अगेन नाइन भी पॉसिबल है, मैक्सिमम वैल्यू टेन है, पर नाइन भी पॉसिबल है वैल्यू, है ना, माइनस टेन से टेन के बीच में ही नाइन आता है, इसलिए ये भी पॉसिबल वैल्यू है। सिर्फ मैक्सिमम मिनिमम पूछता तो मिनिमम ये बोलता मैं, मैक्सिमम ये बोलता मैं। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों, ये आखिरी सवाल है आज के लेक्चर का। इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, x1 की वैल्यू दी हुई है टेन साइन थीटा, है ना, और x2 की वैल्यू दी हुई है टेन कॉस थीटा, और कुछ ऑप्शंस हैं, करेक्ट ऑप्शंस आपको चूज करने हैं इसमें से। देखो बच्चों, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि एक बार वैसे ही जैसे आप वीडियो को पहले पॉज करके खुद से ट्राई कर लें और फिर यहाँ से सोल्यूशन जो मैं बता रहा हूँ उसको समझें। तो मैं आता हूँ सीधा सोल्यूशन पे, ये मानते हुए कि ईमानदारी से आपने वीडियो पॉज करके ट्राई कर लिया होगा सवाल को। तो इसमें अपने से क्या क्या पूछा गया, एक तो x1 plus x2 की मैक्स वैल्यू पूछी गई है, तो x1 plus x2 क्या है, x1 plus x2 is actually 10 sin theta plus 10 cos theta, है ना। तो ऐसे एक्सप्रेशंस की मैक्सिमम वैल्यू अभी भी निकालना सिखाया, कोफिशिएंट्स को स्क्वायर करके ऐड करो और रूट ओवर ले लो, तो क्या आएगा इसका मैक्स वैल्यू बच्चों, 10 square plus ten, ten square plus ten square का रूट ओवर, है ना। ये x1 plus x2 का मैक्स वैल्यू आ जाएगा, x1 plus x2 का मैक्स वैल्यू। देखो बच्चों कितना आता है, ये अंदर 200 का रूट ओवर बनेगा, ये 10 रूट टू बन जाएगा, है ना। तो 10 रूट टू, तो ये ए ऑप्शन करेक्ट हो गया, आप देख सकते हैं, है ना, ए ऑप्शन आ गया अपना। तो x1 plus x2 का मैक्स वैल्यू तो आ गया। वैसे ही डी ऑप्शन भी आप तुरंत देख सकते हैं, x1 x2 को डिवाइड कर लो, तो x1 by x2, pen भी उठाने की जरूरत नहीं है, आप डिवाइड करोगे 10 10 कट जाएगा और sine theta by cos theta बनेगा, और sine theta by cos theta tan theta के बराबर होता है, तो इसलिए ये भी करेक्ट हो गया, ठीक है ना। अब बी और सी चेक करना है, तो बी और सी चेक करने का अच्छा तरीका ये हो सकता है कि आप x1 plus x2 इसके बराबर है या नहीं, ये चेक करना है अपने को, है ना। तो इसके लिए क्या करें, अब या तो बी सही होगा या तो सी सही होगा, क्योंकि साइन वाली टर्म दोनों में सेम है, यहाँ पे टेन रूट टू है और यहाँ पे टेन है, है ना। तो मैं पहले बी ऑप्शन चेक करता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, मैं आरएचएस को सॉल्व करता हूँ। आरएचएस की वैल्यू अगर x1 plus x2 मतलब 10 sine theta plus 10 cos theta के बराबर आ जाती है तो मैं करेक्ट कर दूंगा उसको, है ना। तो मैं इसका आरएचएस सॉल्व करता हूँ, ऑप्शन बी सॉल्व करके दिखाता हूँ। देखो तो आरएचएस में क्या है अपने पास, 10 root two sine theta plus forty five, इसको सॉल्व करता हूं मैं, साइन ए प्लस बी के फॉर्मूले में खोलते हैं इसको। देखो क्या बनेगा ये टेन रूट टू, तो ये बनेगा sine theta cos forty five, ठीक है। आगे फॉर्मूला आपको ध्यान होना चाहिए साइन ए प्लस बी का, sine A cos B plus cos A sine B, ठीक है। अब यहाँ पे कॉस 45 और साइन 45 की वैल्यूज पुट कर लो, उनकी वैल्यूज वन बाय रूट टू होती है, इसकी वैल्यू भी वन बाय रूट टू बनेगी। यहां से भी रूट टू नीचे में और यहां से भी रूट टू नीचे में कॉमन लेके बाहर निकाल लोगे तो रूट टू कैंसिल आउट हो जाएगा। क्या बचेगा देखो यहाँ पे, वहां पे टेन बचेगा बाहर, है ना। रूट टू को या तो अंदर ले लो ऐसा बोल लो, या इस दोनों में साइन 45 और कॉस 45 की वैल्यू को बाहर निकाल लो वन बाय रूट टू और रूट टू रूट टू कट कर दो, तो क्या बचता है ध्यान देना, ये बचता है साइन थीटा यहां से और यहां से कॉस थीटा, तो ये बनेगा sine theta plus cos theta, ठीक है बच्चों। तो आप देख सकते हो इसको ब्रैकेट को ओपन करूंगा तो ten sine theta plus ten cos theta बना, जो कि x one plus x two के बराबर है, ten sine theta plus ten cos theta, और इसलिए ये बी ऑप्शन भी करेक्ट हो गया। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए बी एंड डी। तो ये बच्चों हमने ट्रिग्नोमेट्री के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठा करी जो कि अपने को Physics के पॉइंट ऑफ व्यू से काम आने वाले हैं। अब नेक्स्ट वाली क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं स्ट्रेट लाइन और स्लोप के बारे में कुछ बातें। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।